हलो गाईज, 110 शब्द प्रति मिनट एडिटोरिल डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद स्टार्ट, किसी समस्या से पार पाने के लिए केवल नियम काईदे बना देना भर उस मसले के हल का परयाय नहीं हो सकता अगर अमल के इस्तर पर किसी नियम को इमानदारी से लागू नहीं किया जाता है तो वह जादा जटिल इस्थितियां पैदा कर सकता है मसलन ब्रस्टाचार से निपटने के लिए लोकपाल नामक संस्था को अस्तित्व में आने से पहले किस जद्दो जहद से गुजरना पड़ा वह जगजाहिर है लेकिन आज भी अगर इस संस्था के ढाचे और कामकाच को लेकर सवाल उठ रहे हैं तो इससे एक बात साफ है कि कोई कानून अपने आप में मुकमल हो सकता है लेकिन अगर उसे लागू करने वालों की मंशा ठीक नहीं है या फिर इच्छा शक्ती में कमी है तो उसका कोई मतलब नहीं होगा देश में लंबी लड़ाई के बाद अस्तित्व में आई भरस्टाचार विरोधी संस्था लोकपाल का गठन तो हो गया लेकिन ऐसा लगता है कि सरकार को सिर्फ इस बात से मतलब है कि यह महज अपने ओपचारिक स्वरूप में काम करती रहे और इसका कोई ठोस नतीजा नहीं निकले वरना क्या वजह है कि दो साल से जादा गुजर जाने के बावजूद अब तक लोकपाल जैसी संस्था में शिकायतों की जाज के लिए अधिकारी की नियुकती नहीं की गई गौर तलब है कि ब्रस्टाचार की व्यापक समस्या पर काबू पाने के लिए चले आंदोलन में और उससे पहले भी लोकपाल के लिए लंबी लड़ाई चली फिर लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013 के तहत सरकार के तंत्र में लोकसेवकों के भ्रस्टाचार पर रोक के लिए केंद्र में लोकपाल एवं राज्यों में लोकायुक्त संस्था गठित करने का प्रावधान किया गया एक संस्था के रूप में लोकपाल के अस्तित्व में आने के बाद ऐसे नियमित जाच निदेशक की नियुक्ती की जरूरत थी जो लोकपाल की और से भेजी गई ब्रस्टाचार की शिकायतों की शुरुवाती जाच कर सके लेकिन अब सूचना अधिकार कानून के तहट सामने आई एक जानकारी के तहट यह बताया गया है की लोकपाल के अस्तित्व में आने की दो साल बाद भी केंद्र सरकार ने जाच निदेशक की नियुक्ती नहीं की है सिर्फ इतने भर से यह समझा जा सकता है की लोकपाल के निर्भाद कामकाच को लेकर सरकार कितनी उदासीन है या फिर उपेक्षा भाव रखती है सवाल है की हर थोड़े दिनों पर ब्रस्टाचार को देश की सबसे बड़ी समझ्या बताने वाली सरकारें इससे लड़ने वाले धाचे को ठोस और कारगर बनाने के लिए वाजिब पहल कदमी क्यों नहीं कर रही है आकणों के मताबिक लोकपाल को बीते करीब साल भर में सो से ज़्यादा शिकायतें मिले जबकि 2019-20 के दोरान 1427 सिकायतें मिली थी सवाल है कि अगर किसी तरह लोकपाल के पास पहुँचे मामलों की जाच तक के लिए उचित तंत्र या अधिकारी मौजूद नहीं है तो ऐसी सिकायतों का हश्र क्या होगा विडंबना यह है कि मुख्यधारा की राजनीती में जो पार्टियां भरस्टाचार को सबसे बड़ी समस्या बता कर जनता को उससे मुक्ती दिलाने का भरोसा देती है वही सत्ता में आने के बाद इस समस्या के प्रती लगभग उदासीन हो जाती है अफसोसनाग यह भी है कि ब्रस्टाचार के लिए सरकारों को कटगरे में खड़ा करने वाली विपक्सी पार्टियां भी एक कारगर और परभावी तंत्र के रूप में लोकपाल के काम करने के लिए सरकार से सवाल करना जरूरी नहीं समझती है ऐसे में आज भी अगर कहीं नियुक्ती तो कहीं ठोस अनुपालन के अभाव में लोकपाल कानून बदहाल दिख रहा है तो यह कोई हैरानी की बात नहीं है सवाल है कि भरस्टाचार पर रोक लगाने वाले तंत्र की इस इस्तर की अंदेखी की समांतर क्या इस समस्या से पार पाने की उम्मीद की जा सकती है पेरा आंदुलनकारी किसानों को संसद के बाहर धर्ना परदशन करने की इजाजत देने से दिल्ली पुलिस ने मना कर दिया है जबकि किसान 22 जुलाई से संसद पर परदशन का एलान कर चुके हैं इस मुद्दे पर किसान प्रतिनीधियों और पुलिस के आला अधिकारियों की बैठक भी हुई पर नतीजा कुछ नहीं निकला उल्टे पुलिस ने धरने के लिए कोई और जगह तलाशने को कह दिया इससे टकराव पैदा होने का अंदेशा है संसद का मांसुन सत्र शुरू हो चुका है दोनों सदनों में किसान आंदुलन का मुद्दा जोर सोर से उठा इस आंदुलन को आठ महीने से जादा हो गए हैं क किसानों का अब तक जो जज़बा देखने को मिला है उसे देखते हुए तो लगता है कि किसान संसद के बाहर जाये बिना मानेंगे नहीं इस बीच दूसरे प्रदेशों से किसानों का दिल्ली की सीमा पर पहुँचना जारी है ऐसे में किसानों को दिल्ली में घुसने से रोपपाना पुलिस के लिए बड़ा सरदर्द बन गया है पुलिस का अपने पक्ष में यह तर्क हो सकता है कि प्रदर्शन के नाम पर कहीं वैसी इस्थती खड़ी न हो जाए जेसी इस साल 26 जनवरी को बन गई थी उस दिन किसान आंदुलन में घुस आय शरारती तत्वों ने लाल किल्ले सहित कई इलाकों में उत्पात मचाया था जाहिर है इससे एक जायज किसान आंदुलन की साख को बट्टा लगना ही था यह सही है कि राजधानी में कानून व्यवस्था को लेकर पुलिस किसी तरह का जोखिम मोल नहीं ले सकती पर ऐसा भी नहीं कि आंदुलन कारी किसानों को प्रदर्शन की इजाज़त देने के लिए कोई उप्युक्त रास्ता न निकाला जा सके संयुक्त किसान मोर्चे ने रोजाना 200 किसानों को संसत के बाहर धर्ना प्रदर्शन करने देने की इजाज़त मांगी है यह किसान अपने परिचे पत्रों के साथ जथे में वहां जाएंगे और अपनी आवाज संसत तक पहुँचाएंगे लेकिन पुलिस 200 किसानों को भी जमा होने देने में बड़ा खत्रा देख रही है उसके इस डर के पीछे शायद वे खूपिया सूचनाएं हैं जिन में संसत भवन के आसपास छोटे-छोटे सम्मुहों में किसानों के पहुँचने की खबर है दर असल किसानों को दिल्ली में गुशने से रोक पाना व्यावारिक रूप से संभव भी नहीं है यह भी एक मुश्किल काम है कि दिल्ली की सीमाओं को संसत सत्र चलने तक बन कर दिया जाए ऐसे में घूम फिर कर सवाल यहीं आता है कि आखिर किसानों की समश्या का समाधान निकले तो कैसे अब तक के आंदोलन से साफ हो चुका है कि किसान आसानी से तो नहीं लोटने वाले दूसरी और सरकार भी हट धर्मिता पर उतरी हुई है और बार बार दोहरा रही है कि कुछ भी हो कानून वापस नहीं होंगे इससे तो तकरार और बढ़ना ते है किसान आंदोलन में फूट पैदा करने की रन्निती के वजाए वारता की कोशिशें ही कोई रास्ता निकाल सकती है यह नहीं माना जाना चहिए की मोका हाथ से निकल चुका है दोनों ही पक्षों को कुछ जुकते हुए बादचित फिर से शुरू करनी ही होगी इतिहास गवा है की बादचित से बड़े से बड़े गतिरोध दूर हो जाते हैं लेकिन किसान आंदोलन के मामले में अब तक देखने में यही आया है की सरकार का रुख उदारता का नहीं बलकि सकती का है उसका रवईया सबक सिखाने वाला है पर यह नहीं भूलना चाहिए की फूट डालो और राजकरों की नीती से बुनियादी मुद्दों का हल नहीं निकलता अगर क्रशी कानून वाकई किसानों के हित में होते तो क्यूं किसान अब तक आंदोलन कर रहे होते स्टॉप